My channel R Y knowledge point. Friends, M A home science का जो क्वेश्चन पेपर है, ये थर्ड पेपर दिखा रही हूँ मैं। इसके पहले फर्स्ट और सेकंड पेपर दिखा दिया है। अगर आपने नहीं देखा है तो आपको लिंक मिल जाएगा, उस पर क्लिक करके आप देख सकते हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दूँगी मैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, ये थर्ड पेपर है, extension education techniques and programmes. तीन घंटे का टाइम होता है, सौ मार्क्स का होता है question paper. Section A B C होते हैं, जिसमें सेक्शन ए में वेरी शॉर्ट क्वेश्चन होते हैं, सेक्शन बी में शॉर्ट क्वेश्चन और सेक्शन सी में लॉन्ग क्वेश्चन होते हैं। और सभी में से क्वेश्चन आपको करने होते हैं पूरे, केवल खंड सेक्शन सी से जो है केवल दो प्रश्न करने होते हैं, यानी लॉन्ग आंसर आपको दो करने होंगे। सभी के मार्क्स जो है दिए गए हैं। देखिए सेक्शन ए से देखते हैं, टेन क्वेश्चन है इसमें टू टू मार्क्स के, यानी ट्वेंटी मार्क्स के टोटल क्वेश्चन हैं। डिफाइन प्रोग्राम प्लानिंग यानी कार्यक्रम नियोजन को परिभाषित कीजिए। श्यामपट्ट का प्रयोग के बारे में लिखना है। प्रसार शिक्षा के कोई दो सिद्धांत लिखना है। परिपत्र का महत्व लिखना है। करके सीखने का सिद्धांत, अनौपचारिक शिक्षा का महत्व, सामूहिक परिचर्चा, बुलेटिन बोर्ड के बारे में, व्यक्तिगत संपर्क क्या है, इंटरनेट क्या है। तो ये थे टेन क्वेश्चन वेरी शॉर्ट। अब आता है सेक्शन बी, इसमें जो है फाइव क्वेश्चन दिए गए हैं टेन मार्क्स के और टोटल फिफ्टी मार्क्स के करने हैं आपको। तो क्वेश्चन है, मूल्यांकन का प्रसार कार्य में महत्व बताइए अथवा व्यक्तिगत विधि की हानि के बारे में लिखिए। थर्ड क्वेश्चन है, प्रसार शिक्षा के कार्य क्षेत्र का वर्णन कीजिए अथवा श्रव्य सामग्री क्या है विस्तार से लिखिए। रेडियो कार्यक्रम की सामुदायिक विकास में भूमिका बताइए अथवा प्रसार शिक्षण विधियों के चरण लिखिए। गृह विज्ञान प्रसार कार्यकर्ता के गुण सविस्तार लिखिए अथवा ग्रामीण क्षेत्रों में दूरदर्शन के महत्व की व्याख्या कीजिए। छठा क्वेश्चन है, कार्यक्रम नियोजन का वर्णन कीजिए अथवा गृह विज्ञान प्रसार के प्रतिमान समझाइए। अब आता है सेक्शन सी, इसमें जो है दो क्वेश्चन करने हैं पंद्रह पंद्रह मार्क्स के, यानी टोटल थर्टी मार्क्स के। क्वेश्चन है, प्रसार शिक्षा के महत्व एवं दर्शन की विस्तृत व्याख्या कीजिए। आठवां क्वेश्चन है, प्रसार शिक्षा क्या है, प्रसार शिक्षा के महत्व पर प्रसार शिक्षा के सिद्धांत पर प्रकाश डालिए। श्रव्य दृश्य साधन को परिभाषित कीजिए, उनकी वर्गीकरण और उपयोगिता का वर्णन कीजिए। प्रसार शिक्षा विधि विधियों के वर्गीकरण का वर्णन कीजिए।
छपित शिक्षण सामग्री का विस्तार से वर्णन कीजिए। तो ये टोटल इलेवन क्वेश्चन दिए गए थे, यानी इसमें से लॉन्ग क्वेश्चन में से आपको केवल दो करने हैं जो आपको अच्छे से आता हो। तो friends third question third question paper यह था, फोर्थ में नेक्स्ट वीडियो में मिलेगा। और अगर आपने नहीं देखा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फोर्थ पेपर देखने के लिए चैनल पे बने रहिए। वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा।